नीरजा जी, जिस तरीके से आज संसद के अंदर राहुल गांधी पर हमला किया गया, क्या ये सरकार की तरफ से एक सोची समझी रणनीति का हिस्सा था ताकि अडानी के मसले पर और जो एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा है उसके मसले पर आ, सरकार को न घेर घेर पाए विपक्ष?
ये बिल्कुल संभव है, रूलिंग पार्टी को पता था कि ऑपोजिशन उनको घेरने वाला है, तो हो सकता है कि उन्होंने रणनीति के तहत ये सोचा हो को अटेंशन को डिफ्लेक्ट किया जाए। रूलिंग पार्टीज ये करती रही हैं और कांग्रेस और विपक्ष को इसकी तैयारी होनी चाहिए थी, ये एक्सपेक्ट करना ही चाहिए था। और मैं तो मानती हूँ अगर राहुल गांधी इतनी बड़ी चीज बाहर जाके बोलने वाले थे, मैं मानती हूँ उनको हक है बोलने का। मैं तो मानती हूँ सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्रिटिक करने का नहीं, समाज को क्रिटिक करने का भी, हिंदुस्तान के समाज को क्रिटिक करने का भी हक है। इतनी आजादी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें देता है, सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर ही नहीं बाहर भी बात करने का। तो खैर वो अलग चीज है, लेकिन आ, अगर राहुल गांधी इतना बड़ा क्रिटिक करने वाले थे, भारत जोड़ो यात्रा के बाद का नेक्स्ट कदम रणनीति के तहत, तो क्या उनको पूरे विपक्ष को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था? क्योंकि आज जो सबको मिलके आवाज उठानी पड़ रही है और बीआरएस और आम आदमी पार्टी भी अब उनके डिफेंस में आने आ रहे हैं, ये दिख रहा है। मतलब रीच आउट कर रहे हैं कांग्रेस को, जो पहले नहीं करते थे, बिल्कुल अलग थलग था उनका मामला, विपक्ष दो भागों में बटा हुआ था। तो लेकिन ये अलग से जो प्रॉब्लमेटिक है राहुल गांधी के बारे में, सिर्फ ये नहीं है कि उन्होंने बोला बाकी देशों बिल्कुल ऑब्लिवियस है कि क्या हो रहा है democracy का, democracy अनडन सिर्फ अंडर प्रेशर नहीं। बाद में चाथम हाउस ने उन्हों, उन्होंने उसको दुरुस्त आ, आ, करने की कोशिश की और किया भी, आ, लेकिन आ, उस वो प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि एक तरह से एक नॉन कॉन्फिडेंट लीडर की छवि आती है। एक कॉन्फिडेंट देश का लीडर ये नहीं कहेगा बाहर से कि हमारी हेल्प करो, या उस तरफ इशारा भी नहीं करेगा, क्योंकि खासकर भारत जोड़ो यात्रा के बाद इतना बड़ा रिस्पॉन्स हुआ जिसके बेसिस पे वो जूझेंगे भाजपा की भाजपा की से अगले दिनों में, ऐसा उनका इंप्रेशन था। तो खैर, जो मेरा कहने का मकसद है ये कि क्या आप और पार्टीज के साथ मिलके कदम उठाएंगे? अब हम नहीं कह सकते कि उन्होंने अपने पार्टी में ब्रेनस्टॉर्मिंग की कि ये मैं कहने जा रहा हूँ, ये कहूंगा क्योंकि हमारा विपक्ष जो है मेन ओपोनेंट है, वो उसकी नैरेटिव नेशनलिज्म, नेशनल प्राइड पे बेस्ड है, तो अटैक तो होना ही होना है। वो अटैक आएगा तो हम क्या करेंगे, उनका मतलब दस कदम आगे सोचने की बात थी।
अगर आप लड़ाई को आगे ले जाना चाहते हैं। तो मुझे लगता है ऐसा नहीं किया, एज एन इंडिविजुअल मूव कर रहे हैं राहुल गांधी, वो प्रॉब्लमेटिक चीज है।
जी। बट नीरजा जी, यहाँ पे एक सवाल इस बात को लेकर है, क्या अडानी का सवाल इतना बड़ा सवाल था कि सरकार को प्रियम्प्ट करने के लिए इस तरीके की कोशिश करनी पड़े कि rajnath singh जैसे बड़े नेता को, आ, को, को, आ, को मैदान में उतारना पड़े? rajnath singh अमूमन ऐसी भाषा का इस्तेमाल भी नहीं करते और rajnath singh वो नेता है जिनके विपक्ष के तमाम नेताओं से अच्छे संबंध है, यहाँ तक कि वो राहुल गांधी और सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी पर भी तीखे हमले नहीं करते हैं। उनका यह कहना कि राहुल गांधी ने जो बयान दिया वो निंदनीय है, सदन को उस पर निंदा करनी चाहिए और राहुल गांधी को माफी मांगनी चाहिए। तो rajnath singh को उतारने की जगह वहां पे अमित शाह भी हो सकते थे या कोई और पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर प्रहलाद जोशी हो सकते थे।
बिल्कुल, वो तो रणनीति का हिस्सा है। बिल्कुल आशुतोष, मैं आपसे सहमत हूँ इस बात पे कि एक सॉफ्टर चेहरा है rajnath singh का, जिनके रिश्ते हैं और पार्टियों से। अगर आ, प्रधानमंत्री ने तो ऑलरेडी अटैक किया है राहुल गांधी पे कर्नाटक से, अगर मान लीजिए अमित शाह बोलते एक्सपेक्टेड चीज होती, rajnath singh का बोलना अनएक्सपेक्टेड चीज थी और वो भाजपा की रणनीति का एक हिस्सा है कि कैसे वो अब जो अडानी पे हमला होने वाला है उससे वो कैसे जूझेंगे, वो वो सोच रहे हैं उस चीज को। आ, इस तरफ से आप कितना सोच रहे हैं वो सवाल उठता है, किस हद तक जा रहे हैं आप?
बिल्कुल, मतलब आपके कहने का मतलब यह है कि कांग्रेस पार्टी को या राहुल गांधी को कम से कम इसकी एक रणनीति बना लेनी चाहिए थी कि संसद सत्र शुरू होगा तो सरकार की तरफ से क्या होगा और उसके रिएक्शन के तौर पे या उसको प्रियम करने के तौर पे इनकी अपनी रणनीति प्लेस होनी चाहिए। आपके हिसाब से वो रणनीति वहां पे स्थित नहीं थी।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।